cricket के गलियारों का शोर पहुंचेगा आपकी ओर only on cricket insomnia.
हाँ जी, एक बार फिर से स्वागत है आपका cricket Insomnia में। एक तो भाई गर्मी इतनी हो रही है कि बस क्या ही बताएं, और ऊपर से ये IPL जो भी कसर रहती है ये पूरी कर देता है। अब तो IPL IPL का मौसम विभाग ज्यादा लगता है, गेम कब बारिश और धूप की तरह बदल जाए पता ही नहीं चलता। और कुछ ऐसा ही हुआ मंगलवार शाम साढ़े सात बजे हुई इस मैच में। धीरे धीरे गावस्कर सर की बात सच होती जा रही है कि हार्दिक भाई को इंडिया टीम का कैप्टन बना देना चाहिए। अब उनकी परफॉर्मेंस ही ऐसी कि बस क्या ही बताएं, और वो समय दूर नहीं जब ये टीम Mumbai Indians के रिकॉर्ड ब्रेक करके सबसे ज्यादा मैच जीतने वाली टीम बनेगी। पिछले साल की तरह भी ये टीम इस बार भी IPL की ट्रॉफी भी अपने नाम करेगी। और एक बात और शायद आपको पता ना हो, Gujarat Titans एकमात्र ऐसी टीम बन गई है जिसने IPL में सभी टीमों को हरा दिया है, और जो कसर रही वो मंगलवार शाम को इस मैच में पूरी कर दी। मैन ऑफ द मैच हो, कैच ऑफ द मैच हो, लॉन्गेस्ट सिक्स हो, सभी टैग्स पे Gujarat वालों ने सभी पे कब्जा जमाया। और इस मैच में राशिद भाई के अफगानी तड़के ने भाई मजा ही दिला दिया। Mumbai वालों की किस्मत खराब ही थी। पीयूष का विकेट तो IPL का मोस्ट फनी विकेट में लिखा जाएगा, शायद ही ऐसा विकेट आज तक देखने को मिला होगा। Mumbai Indians की इस खराब पारी से वो सीधा नंबर सात पे पहुंच गई हैं। अब जरा नजर डालते हैं कि किसने कितने रनों की पारी खेली। पहले तो Mumbai वाले टॉस जीतकर भी कुछ नहीं कर पाए, और टॉस जीतने के बाद भी उन्होंने बैटिंग करने का फैसला लिया और फिर बैटिंग करने उतरे Gujarat वाले। तो हमेशा की तरह ही ओपनिंग करने आए गिल और शाह, और दोनों ने साठ रनों की पारी खेली। Wriddhiman Saha ने फोर, shubham gill ने 56, Hardik Pandya ने 13, विजय शंकर ने 19, मिलर ने 46, abhinav manohar ने 42, राहुल तेवतिया ने 20 और राशिद खान ने 2। और बस छह विकेट के नुकसान पे Gujarat वालों ने 207 रनों का टारगेट दे दिया। अब जैसे कि पिछले मैच में मैंने आपको बताया था कि अगर गिल फॉर्म में आ जाएं तो भाई 50 से ऊपर का स्कोर कर ही देते हैं, और वही हुआ। 56 रनों की पारी खेलकर चाय पीने चले गए। सूर्य कुमार भाई भी अपनी फॉर्म में ही दिखाई दिए, इसलिए वो Gujarat वालों के तीन विकेट लिए, लेकिन इसके बाद भी Gujarat वालों पे फर्क नहीं पड़ा। फिर बैटिंग करना है Mumbai वाले। लगता है ढोकला खाने की इतनी जल्दी थी कि सभी जल्दी जल्दी आउट हो गए। Mumbai की तरफ से ओपनिंग करी रोहित और ईशान किशन ने, कोशिश पूरी करी लेकिन भाई टिक नहीं पाए, तेरह रन बनाकर ही आउट हो गए। और फिर रोहित ने टू, कैमरन ग्रीन ने थर्टी थ्री, तिलक वर्मा ने टू, सूर्य कुमार यादव ने ट्वेंटी थ्री, टिम David ने जीरो, निहाल ने फोर्टी, piyush chawla ने एटीन, Arjun Tendulkar ने थर्टीन। इतने चौके छक्के लगाने के बाद भी पूरी टीम 152 पे ही आउट हो गई और कम्युनिकेशन गैप कहीं ना कहीं इस गेम में देखने को मिला। इसका बेस्ट एग्जांपल है पीयूष का विकेट ले सकते हैं आप। noor ahmad अपनी परफॉर्मेंस से इस मैच के गेम चेंजर बने और राशिद शम्मी भाई हमेशा की तरह काल बनकर आए। वैसे गुजराती वालों की एक खासियत यह है कि अपने सामने वाली टीम के हर प्लेयर को खेलने का मौका देती है। तो भाई कुछ भी कहो, सभी का यही कहना था कि इससे ज्यादा फनी और गेम चेंजर मैच हमने नहीं देखा। एक बार के लिए तो लोगों को ये लगा कि कहीं भाई आज सैटरडे तो नहीं। इस गुजराती फावड़ा ढोकले पे हार्दिक के साथ करी पत्ता का अफगानी फ्लेवर लगाया राशिद ने। हर खिलाड़ी अलग ही फॉर्म में दिखाई दिया और अब गुजराती वाले नंबर पोजीशन दो पे बना ली है। इस मैच में आपका फेवरेट मोमेंट कौन सा था और कमेंट में जरूर बताना, और किस प्लेयर की सबसे ज्यादा पारी आपको अच्छी लगी ये भी। और हार्दिक ये शम्मी के फैन हो तो वीडियो को शेयर जरूर कर देना। तो आपसे होगी मुलाकात नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए cricket की नई अपडेट के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। वो जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा दे, क्योंकि IPL की सारी अपडेट मिलेगी हाँ इसी के साथ आप cricket की सारी अपडेट हमारे ऐप पर भी देख सकते हैं। ज्यादा कुछ नहीं करना है, प्ले स्टोर पर जाइए, Cricket Insomnia को सर्च करें और ऐप को डाउनलोड करें, क्योंकि भाई cricket की हर खबर मिलेगी इधर।